हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। मैं Priti Mishra आप सभी का स्वागत करती हूँ इस छोटे से प्यारे से चैनल P2 education में। आज मैं आप लोगों को हिंदी की पाठ्य पुस्तक Class 9 Surdas ke pad पोएम एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। उम्मीद है आप सबको वीडियो अच्छी लगेगी। तो चलिए हम पोएम स्टार्ट करते हैं। पोएम को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बताना चाहूँगी कि इसमें सूरदास जी ने श्री कृष्ण की सुंदरता का वर्णन किया है। उनके जन्म उत्सव के वर्णन करते हुए कहा है कि शोभा सिंधु ना अंत रही री, नंद भवन भरी पुरी, उमंगी चली ब्रज की, वितनी फिरती बहिरी, देखू जाई अज गोकुल में घर घर बेचती फिरती दहीरी, कह लगी कह बनाई बहुत विधि, कहत ना मुख सह सुही निबहिरी, जशुमति उदर अघात उदती ते, उपजी ऐसी सभी ने कही री, सुर श्याम इंद्र नीलमणि ब्रज बनिता उर लाई गहिरी। शोभा, शोभा यानी कि सुंदर, सो, सिंधु मतलब सागर, सागर, नंद भवन भरीपुरी उमंगी चली ब्रज की वितनी, नंद भवन भरीपुरी मतलब भरपूर, उमंगी मतलब उत्साह, ब्रज की वतनी मतलब ब्रज की गलियों से देखा जा रहा है। देखी जाए आज गोकुल में, आज गोकुल में ऐसा देखा जा रहा है कि घर घर बेचती फिरती दहीरी, घर घर दही बेचते हुए देखा जा रहा है। कहत ना मुख सह सहु, सह सहु का मतलब होता है हजारों मुखों से, उपजी ऐसी सभी ने कही रे, ऐसा सभी का कहना है। सुरश्याम इंद्र नीलमणि, सुरश्याम मतलब सूरदास जी, श्री कृष्ण के समान, श्री कृष्ण की तुलना इंद्र नीलमणि के समान, ब्रज बनिता उर लाई गहरी, ब्रज बनिता यानी कि ब्रज की गोपियों से, उर मतलब हृदय, लाई मतलब लगाकर, हृदय से लगाकर, गहरी मतलब पकड़ी हुई है। तो इसमें सूरदास जी ने श्री कृष्ण की सुंदरता का वर्णन करते हुए कहा है कि उन्होंने श्री कृष्ण की सुंदरता का वर्णन सागर की सुंदरता से करते हुए बताया है कि जिस प्रकार सागर की सुंदरता का कोई अंत नहीं है, ठीक उसी प्रकार श्री कृष्ण की सुंदरता का भी कोई अंत नहीं है। और श्री कृष्ण की जन्म उत्सव जो नंद भवन में मनाया जा रहा था, उनकी वह खुशी, वह उत्साह नंद भवन से होते हुए ब्रज की गलियों में भी दिखाई दे रहा था। देखी जाए आज गोकुल में घर घर बेचती फिरती दहीरी, आज गोकुल की गलियों में घर घर दही बेचते हुए गोपियाँ श्री कृष्ण की सुंदरता का बखान करते हुए देखी जा रही थी। कह लगी कहू बनाई बहुत विधि, कह लगी कहने लगी, कह बनाई बहुत विधि, मतलब बहुत तरीकों से, बहुत विधि से वो श्री कृष्ण के बारे में बता रही थी। परंतु सूरदास जी कहते हैं कि हम श्री कृष्ण की सुंदरता का वर्णन हजार मुखों से भी करें तो हम श्री कृष्ण की सुंदरता का वर्णन नहीं कर सकते। श्री कृष्ण की सुंदरता इतनी ही अद्भुत और सुंदर है कि हजार लोगों के मुख से भी हम उनकी सुंदरता का वर्णन करें तो हम उनकी सुंदरता का वर्णन नहीं कर सकते। जशोमती उधर अखात उधती दे उपजी ऐसी सभी ने कही रे। जशोमती मतलब माँ यशोदा, उदर मतलब कि पेट, अगाध गहराई जिसकी कोई सीमा नहीं हो, उथती मतलब समुद्र, उपजी ऐसी सभी ने कही रे मतलब ऐसा सभी का कहना है।
ऐसा सूरदास जी का कहना था कि ऐसा सभी लोगों का कहना है कि यह जो शोभा है वो माँ यशोदा के उदर यानी कि पेट रूपी समुद्र से उत्पन्न हुई है। सुरश्याम इंद्र नीलमणि ब्रज बनीता उर लाई गहीरी। सूरदास जी कहते हैं कि इंद्र के नीलमणि के समान भगवान श्री कृष्ण की सुंदरता है जो ब्रज की गोपियों के हृदय में छिपा कर रख लिया गया है। जो ब्रज की गोपी मतलब ब्रज बनीता यानी कि ब्रज की गोपियाँ उड़लाई मतलब हृदय से लगाकर रखी हुई है। ब्रज की गोपियाँ ने श्री कृष्ण की सुंदरता को अपने हृदय से लगाकर रखी हुई है। तो चलिए बच्चों, अब हम भाग टू पढ़ते हैं। भाग टू में बताया गया है कि श्री कृष्ण राधा रानी से पहली बार मिलन कैसे हुआ, उन्होंने उनसे क्या पूछा, इस बारे में सूरदास जी ने अपने पद में वर्णन किया है। बुझत शाम कौन तू गोरी, कहाँ रहती काकी है बेटी, देखो नाही कभू ब्रज खोरी, कहो को हम ब्रज तन आवती, खेलती रहती अपनी फोरी, सुनत रहती सर्वननी नंद होटा, करत फिरत माखन चोरी, तुमरो का हम चोरी चोरी हम लेही, खेलन चलो संग मिली छोरी, सूरदास प्रभु रसिक शिरोमणि, बातनी भरुक भुरही राधिका भोरी। इसमें श्री कृष्ण राधा रानी से पूछते हैं कि पूछत श्याम, पूछत मतलब पूछते हैं, बुझत मतलब पूछते हैं श्री कृष्ण राधा रानी से, कौन तू गोरी, गोरी तुम कौन हो, कहाँ रहती काकी है बेटी, मतलब कहाँ रहती हो, किसकी बेटी हो, देखो ना ही कभू ब्रज खोरी, तुम्हें पहले ब्रज की गलियों में तो हमने नहीं देखा, खोरी मतलब गलियाँ, ब्रज की गलियों में तो हमने तुम्हें पहले नहीं देखा। तब राधा रानी उनकी बातों पे जवाब देती हुई कहती है कि कहो को हम ब्रज तन आवती, खेलती रहती अपनी फोरी, मैं ब्रज में भला किस लिए आऊँ, मैं तो अपने ही घर के आंगन में खेलती रहती हूँ। सुनती रहती सर्वननी नंद थोटा, करत फिरत माखन दही चोरी, माखन और दही की चोरी करते फिरते नंद की पुत्र की कहानी सुनती रहती हूँ। राधा रानी जवाब देती हुई कहती है कि मैं भला ब्रज में क्यों आऊँ, मैं तो अपने ही घर के आंगन में खेलती रहती हूँ, माखन दही चोरी करते फिरते नंद की कहानी सुनती रहती हूँ। तब श्री कृष्ण इस बात पे जवाब देते हुए कहते हैं कि तुमरो का चोरी हम ले ही, खेलन चले संग मिल के छोरी। श्री कृष्ण कहते हैं कि तुम्हारा क्या चुरा लूँगा, साथ मिलकर खेलने चले। तब सूर सूरदास जी प्रभु रसिक शिरोमणि बातनी भुरक राधिका गोरी। सूरदास जी कहते हैं कि जो प्रभु श्री कृष्ण है वह रसिक शिरोमणि है। रसिक शिरोमणि कि वह अपनी मीठी मीठी बातों से लोगों को इस तरह फंसा लेते हैं कि वह वास्तविक बातों के ज्ञान से बाहर परिपूर्ण हो जाते हैं और भूल जाते हैं कि वास्तविक बात क्या था। तो श्री कृष्ण ने अपनी शिरोमणि बातों से बातों ही बातों में भोली भाली राधा को अपने बातों के जाल में फंसाकर उनसे दोस्ती कर ली और उन्हें अपने साथ खेलने ले चले। तो इसी से ये पोएम समाप्त होता है। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको पोएम अच्छी लगी होगी।